Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग kg यानी किलोग्राम के कुछ इस टाइप के सवालों को चुटकियों में हल करना सीखेंगे, जिसमें या तो केवल ग्राम में निकालना रहता है, जैसे 300 ग्राम, 400 ग्राम, 500 ग्राम, या किलोग्राम और ग्राम दोनों में निकालना रहता है, जैसे 4 kg 300 ग्राम, 5 kg 600 ग्राम। तो दोस्तों किसी भी टाइप का kilogram ka question रहेगा तो इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद आप उसे चुटकियों में हल करना सीख जाएंगे। और दोस्तों यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि हमारे डेली लाइफ में इसका बहुत ही ज़्यादा यूज होता है। तो दोस्तों इसे अच्छे से सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो को अभी से एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम केवल ग्राम वाला निकालना सीखते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि 10 kg आलू का दाम एक सौ साठ रुपया है, तो हमको निकालना है कि 600 ग्राम आलू का दाम कितना होगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो दिया हुआ है उसको यहाँ पर लिख लेंगे। 10 kg आलू का दाम कितना है, 10 kg आलू का दाम यहाँ पर एक सौ साठ रुपया है, तो यह लिख लिए। सबसे पहले हम करेंगे कि 1 kg आलू का दाम निकालेंगे। तो देखिए 1 kg आलू का दाम कैसे निकलेगा, तो 1 kg का निकालने के लिए सबसे पहले जो दिया हुआ है 10 kg आलू का दाम एक सौ साठ रुपया दिया हुआ है, तो एक सौ साठ रुपया यहाँ पर लिख लेंगे। और यह 10 kg का दिया हुआ था, हम 1 kg का निकाल रहे हैं, तो इस 10 से यहाँ पर भाग कर देंगे। ठीक है, तो देखिए यह जीरो से जीरो कट जाएगा तो यहाँ पर 16 आ जाएगा, यानी 1 kg आलू का दाम कितना निकल कर आ गया, तो 16 रुपया निकल कर आ गया। ठीक है, लेकिन देखिए हमको यहाँ पर 1 kg का नहीं निकलना है, बल्कि 600 ग्राम का निकलना है, ग्राम में निकलना है। तो देखिए क्या करेंगे, तो ग्राम में निकलना है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले 100 ग्राम का निकालेंगे। तो 100 ग्राम का कैसे निकलेगा, तो 100 ग्राम का निकालने के लिए यहाँ पर 1 kg आलू का दाम कितना है, तो 16 रुपया है। तो 1 kg आलू का दाम जितना भी रुपया रहेगा यहाँ पर लिखेंगे, तो 16 रुपया है तो 16 रुपया लिख लिए। और देखिए 100 ग्राम का निकालना है ना, तो यहाँ पर इसमें क्या करेंगे, तो लास्ट से एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे। तो यहाँ पर लास्ट से एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे। 1 kg आलू के दाम में लास्ट से एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे तो आपका 100 ग्राम आलू का दाम निकल कर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर 100 ग्राम आलू का दाम एक दशमलव छः रुपया निकल कर आ गया। ठीक है, लेकिन देखिए हमको निकालना है 600 ग्राम आलू का दाम। तो देखिए अगर इस 100 में अगर 6 से गुना कर देते हैं तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो 600 ग्राम आ जाएगा। तो देखिए अगर इस साइड 6 से गुना किए हैं 100 में, तो इसके बराबर है रुपया में एक दशमलव छः, तो इसमें भी 6 से गुना करना पड़ेगा। तो सबसे पहले 16 में 6 से गुना करेंगे तो 16 छः कितना होता है, तो छियानवे होता है। और देखिए एक अंक बाद दशमलव है तो एक अंक बाद दशमलव यहाँ पर भी लगा देंगे, यानी यहाँ पर 600 ग्राम आलू का दाम कितना रुपया निकल कर आ गया, तो नौ दशमलव छः रुपया निकल कर आ गया। इसे रुपया और पैसा में क्या कहेंगे, तो देखिए दशमलव के जो पहले रहता है उसे रुपया कहते हैं, तो 9 रुपया लिखेंगे और दशमलव के बाद है 6, तो 6 लिखेंगे और एक जीरो लगाकर यहाँ पर पैसा लिख देंगे, यानी नौ रुपया छः साठ पैसा निकल कर आ गया। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से आप ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सेकेंड टाइप का क्वेश्चन। तो दोस्तों यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है कि 50 kg आलू का दाम पाँच सौ रुपया है तो चार के जी तीन सौ ग्राम आलू का दाम कितना होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पहले क्वेश्चन में हम केवल ग्राम में निकालना सीखे हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए सेकेंड टाइप के क्वेश्चन में चार के जी तीन सौ ग्राम यानी किलोग्राम और ग्राम दोनों में निकालना है। तो देखिए इसको निकालने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, तो जो दिया हुआ है उसी को लिख लेंगे। तो 50 kg आलू का दाम 550 रुपया दिया हुआ है, तो यहाँ पर लिखेंगे 50 kg आलू का दाम कितना है, तो 550 रुपया है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, तो सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि आपको एक kg आलू का दाम निकालना है। तो देखिए एक kg आलू का दाम कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर 550 में इस 50 से भाग कर देंगे तो आपका एक kg आलू का दाम निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए एक जीरो से यह एक जीरो कट जाएगा और पाँच से यह ग्यारह बार में पचपन कट जाएगा, यानी ग्यारह रुपया आपका निकल कर आ जाएगा एक kg आलू का दाम, ठीक है। तो देखिए हमको अगर केवल किलोग्राम में निकालना रहता ना तो यहीं से निकाल लेते, लेकिन हमको किलोग्राम और ग्राम दोनों में निकालना है। तो सबसे पहले एक kg आलू का दाम ग्यारह रुपये आ गया, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, तो सौ ग्राम आलू का दाम भी यहीं पर निकाल लेंगे। तो सौ ग्राम आलू का दाम निकालने के लिए पहले क्वेश्चन बताए हैं कैसे करेंगे, तो एक kg आलू का दाम है ग्यारह रुपया, तो यहाँ पर ग्यारह रुपया लिख लेंगे और लास्ट से एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे। तो यहाँ पर एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे तो यहाँ पर एक दशमलव एक रुपया यहाँ पर निकल कर आ जाएगा सौ ग्राम आलू का दाम, ठीक है। अब देखिए हमको निकालना क्या है यह देखते हैं। तो यहाँ पर हमको निकालना है कि चार के जी तीन सौ ग्राम का दाम। तो सबसे पहले हम चार kg का निकालते हैं। तो देखिए चार kg का कैसे निकलेगा, तो देखिए एक kg आलू का दाम यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह रुपया है। तो चार kg का निकालने के लिए क्या करेंगे, अगर इसमें एक kg में चार से गुना करेंगे तो यह चार kg हो जाएगा। तो उसी तरह से एक kg बराबर ग्यारह रुपया है, तो इसमें भी चार से गुना कर देंगे, तो यहाँ पर ग्यारह में चार से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो चौवालीस रुपया आ जाएगा यहाँ पर आपका ये चार kg आलू का दाम, ठीक है। अब देखिए हमको यहाँ पर केवल चार kg का नहीं ना निकालना है, चार kg और तीन सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम का भी निकालना है। तो देखिए तीन सौ ग्राम का दाम कैसे निकलेगा, तो हम बताए हैं कि यहाँ पर देखिए सौ ग्राम आलू का दाम कितना निकले हैं, तो एक दशमलव एक रुपया निकाला है, तो एक दशमलव एक लिखेंगे। और देखिए सौ में अगर तीन से गुना करते हैं तो तीन सौ ग्राम हो जाएगा। तो उसी तरह से एक दशमलव एक में भी क्या करेंगे, तो तीन से गुना कर देंगे, तो यहाँ पर तीन सौ ग्राम आलू का दाम निकल कर आ जाएगा। तो देखिए ग्यारह में तीन से गुना करेंगे तो तैंतीस हो जाएगा, और यहाँ पर एक अंक बाद दशमलव है तो यहाँ भी एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर चार kg आलू का दाम चौवालीस रुपया निकल कर आ गया और तीन सौ ग्राम आलू का दाम तीन दशमलव तीन रुपया निकल कर आ गया। तो टोटल, टोटल चार kg तीन सौ ग्राम आलू का दाम क्या हो जाएगा, तो पहले चार kg का दाम चौवालीस रुपया और यहाँ पर एक तीन सौ ग्राम आलू का दाम तीन दशमलव तीन रुपया, तो इसको भी हम जोड़ लेंगे। तो देखिए दशमलव के ऊपर दशमलव लगा देंगे और यहाँ पर कुछ भी नहीं था तो यहाँ पर जीरो लगा दिए हैं इसको जोड़ने के लिए। तो देखिए जोड़ेंगे तो तीन दशमलव के सामने दशमलव लिख देंगे, चार में तीन जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा और यहाँ पर चार का चार आ जाएगा, यानी यहाँ पर आपका निकल कर आ गया टोटल चार के जी तीन सौ ग्राम आलू का दाम सैंतालीस दशमलव तीन रुपया। इसको हम अगर पैसा में और रुपया और पैसा दोनों में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, तो देखिए दशमलव के पहले सैंतालीस है, तो यहाँ पर सैंतालीस रुपया लिख देंगे और यहाँ पर दशमलव के बाद क्या है तो तीन है, तो यहाँ पर तीन लिखेंगे, एक जीरो लगाकर यहाँ पर पैसा लिख देंगे। यानी यहाँ पर आपका चार के जी तीन सौ ग्राम आलू का दाम सैंतालीस रुपया तीस पैसा निकल कर आ गया, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप kg यानी किलोग्राम के इस टाइप के क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।